सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन यानी घंटी को और पाई लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हेल्थ जागरण में मेरा नाम है शालिनी और अभी आप देख रहे हैं न्यूटिशन ग्यान दोस्तों लोटस रूट यानी कमल की जड़ एक जलिय पौधा है यहां सुन्दर फूल जील धारा नदी आदी में उपता है इसके जड़े पानी के अंदर और फूल और पत्ते पानी के उपर होते हैं यहां 12 मासी जलिय पौधा है इसका उपियोग एशियाई व्यंजनों में स प्रयोग किया जाता है तो आईए जानते हैं कमल ककड़ी के मुख्य फाइदों के बारे में नमबर एक रक्त बढ़ाने के लिए कमल ककड़ी में मौझूद आईरन और कौपर लाल रक्त कोशिकाओं के उतपादन को बढ़ाने और रक्त की कमी को पूरा करने में मदद करता है नमबर दो मस्तिष्क के लिए पाइरीडॉक्सिन विटामिन बी कॉंफलेक्स का एक तत्व है जो मस्तिष्क में तंत्रिका रिसेप्टर्स के साथ संपर्क करते हैं जिसका सीधा प्रभाव मानसिक सितिती पर पढ़ता है यहाँ चिर्चिडापन, सिर्दर्द और तनाव के उस्तर को नियंतरित करता है नमबर तीन ब्लड प्रेशर नियंतरित रखे कमल ककडी में पोटेशियम पाया जाता है जो हमारे शरीर में तरल्पदार्थ की संतुलन को बनाई रखता है पोटेशियम एक व्यसुडीलेटर है इससे रक्त के प्रवाह में वृधी होती है और परिसंचुरन तंत्र पर तनाव कम हो जाता है कमल ककड़ी में अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो कबज के लक्षणों को कम करता है 100 ग्राम कमल की जड़ में हमारी दैनिक आवशक्ता का तिहत्तर प्रतिशत एंटी आक्सिडेंट विटामिन सी होता है और प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाता है 6. कोलेस्ट्रॉल कम करे कमल के जड़ में मौझूद पायरी डॉक्सिन रक्त में हीमोसिस्टिन के स्तर को नियंतित करता है जो सीधे दिल के दौरे को जन्म दे सकता है 7. वजन कम करे इसके सेवन से आवशक पोशक तत्तों की प्राप्ती होती है और हमारा पेट बहुत समय तक भरा हुआ महसूस करता है जिसके कारण हम अधिक खाने से बचते हैं और हमारा वजन कम होता है 8. आखों के स्वास्थे में कमल की जड़ों में विटामिंग A पाया जाता है जो बाल और आखों के सास्ते में सुधार करने के लिए महत्वपूर है 9. तवचा के लिए एंटि आक्सिडेंट्स में सम्रिद कमल की जड़ तवचा के कंडिशनर के रूप में काम करती है इसके उपयोग से तवचा हाइडरेट और मॉस्टराइज रहती है और मुलायम और चमकदार बंगती है 10. स्वसन तंत्र के लिए शोध से पता चलता है कि कमल की जड़ स्वसन प्रणाली के लिए लाबदायक है यह स्वसन तंत्र को साफ करने और शक्ति प्रदान करने में मदद करती है 11. डाइबिटीस के इलाज में कई शोध में पाया गया है कि कमल रूट का उपयोग डाइबिटीस के इलाज में किया जा सकता है इसमें मौझूद एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गोर्ण डाइबिटीस से लड़ने में मदद करते है 12. प्रेगनेंसी में लोटस रूट गर्ववती महिलाओं के लिए बहुत अच्छा होता है इसमें मौझूद पोशक तत्व गर्व में पल रहे बच्चे के विकास के लिए बहुत लाबदायक होते है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल हेर्थ जागरन को सब्सक्राइब कर लीजिए फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए और खुश रहिए धन्यवाद